खेसारी लाल यादव कह रहे हैं कि मैं बचपन से पवन सिंह का गाना सुनते आ रहा हूं और मैंने जब गायकी शुरू की थी तब से ही मैं उनका गाना गाता हूं। उनका पहला गाना ओढ़निया वाली जो वो स्टेज पर सुनाते थे, गाते थे, मैं हर स्टेज से, मैं हर जगह पर वो गाना गाता था। उनका कई सारा गाना गा गा कर मैं बड़ा हुआ हूँ। फिर यहाँ पर खेसारी को खुद लगता है कि वो पवन सिंह को बड़ा बता रहे हैं, मतलब उम्र उनका ज़्यादा बता रहे हैं। उनकी बातों से ऐसा लग रहा है कि मैं छोटा था और पवन सिंह उम्र में बड़े थे। तो तुरंत वो अपनी बात को सुधारते हैं कि मैं जब छोटा था, उनका गाना गाता था, तब वो भी छोटे थे, वो कोई बहुत बड़े नहीं हो गए थे। वो बचपन से ही गाना गाते हैं और बचपन से ही बहुत बड़े स्टार हैं, वो बचपन से ही काफ़ी चर्चा में रहे हैं। मतलब खेसारी ना सिर्फ पवन सिंह की गायकी की तारीफ कर रहे हैं, बल्कि उनके स्टारडम के बारे में बता रहे हैं, बचपन में वो कितना प्रचलित थे, आरा छपरा इन इलाकों में पवन सिंह का कितना नाम था, ये सारी चीज़ बता रहे हैं। और साथ साथ पवन सिंह की उम्र के बारे में कुछ गलत मैसेज ना चल जाए, खेसारी को गलत ना समझा जाए, इसका भी खेसारी को खूब ध्यान है। वो तुरंत बताते हैं कि जब मैं छोटा था तो उस समय पवन सिंह भी कोई बहुत बड़े नहीं थे, वो भी छोटे थे, उनका गाना आता था और मेरा गाना नहीं आता था। मतलब आज जब खेसारी का मन ठीक है, पवन सिंह से उनकी लड़ाई नहीं है, तो पवन सिंह अच्छे गायक भी हैं, अब वो अंकल दिखते भी नहीं हैं, उनकी उम्र ज़्यादा नहीं है और पवन सिंह बचपन से ही स्टार भी हैं। ये वही खेसारी है जो दो तीन सप्ताह पहले ठीक इसके उल्टा बात कर रहे थे और अभी कैसे खेसारी ने एकदम गिरगिट की तरह रंग बदल लिया है, कैसे अभी वो जो बात कर रहे हैं उस एक एक बात को उन्होंने पहले गलत साबित किया है। सारी चीज़ें आपको वीडियो में आगे समझाएंगे और उससे पहले नमस्कार, जनता जंक्शन देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। खेसारी के बारे में भोजपुरी के हर दर्शक को पता है कि वो एकदम परिस्थिति के अनुसार अपना रंग बदल लेते हैं, अपना बात बदल लेते हैं। वो समय समय पड़ने पर हर सीनियर एक्टर को अपने पिता तुल्य बड़े भाई के समान बताने लगते हैं। और जैसे ही खेसारी के मन में अपने स्टारडम के लिए कोई बात आती है, थोड़ा सा भी किसी से मनमुटाव होता है, तुरंत वो कहने लगते हैं कि उनसे बड़ा इंडस्ट्री में कोई हीरो ही नहीं है। खेसारी पहले भी ये सब बातें करते आए हैं और अभी उन्होंने एक ताज़ा इंटरव्यू दिया है बिहार तक से। खेसारी ने बातचीत करते हुए जिस प्यार से, जिस संस्कार से पवन सिंह की तारीफ की है, ये सारी बातें एकदम नकली लगती हैं, क्योंकि खेसारी इन सारी बातों को झूठा साबित करने वाला बयान खुद पहले देते आए हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि अभी वो पवन सिंह की गायकी की तारीफ कर रहे हैं कि पवन बहुत अच्छे गायक हैं, उनका गाना मैं बचपन से सुनता आ रहा हूँ, उनका गाना मैं गा गा कर बड़ा हुआ हूँ। और यही वो खेसारी हैं जो कुछ दिन पहले जब विशाल सिंह और महेश पांडे का झगड़ा हुआ था, उसके थोड़े ही दिन पहले ये कह रहे थे कि अगर उनको भोजपुरी में किसी गायक से सीखना है, किसी गायक को अगर वो बड़ा मानेंगे तो वो भरत शर्मा व्यास को देखकर सीखेंगे, उनको बड़ा मानेंगे। उनके लिए भरत शर्मा व्यास, विष्णु ओझा जैसे गायक बड़े होंगे। आज के कोई भी गायक उनके नज़र में बड़े नए नहीं हैं। खेसारी कहते हैं कि पवन सिंह ने ऐसा क्या लेवल सेट कर दिया है, ऐसा क्या बहुत अच्छा वो गा देते हैं, अगर उनसे एक गजल गाने को कह दिया जाए तो वो गा नहीं पाएंगे, उनकी औकात सामने आ जाएगी। लेकिन आज जब सब कुछ अच्छा है, खेसारी के लिए पवन सिंह से अच्छा गायक कोई है ही नहीं।
पवन सिंह और अभी खेसारी के नज़र में बचपन से स्टार है, बचपन से ही वो पूरे एरिया में अपने सुपरहिट थे। उसके बाद अगर खेसारी द्वारा पवन सिंह के उम्र पर टिप्पणी के लोग बात की जाए तो आज खेसारी तुरंत इस चीज़ का ध्यान रखते हैं, तुरंत उनके दिमाग में ये चला आता है कि पवन का उम्र ज़्यादा ना लोगों को पता चले। अगर वो कहते हैं कि मैं बचपन से पवन का गाना गाता हूं तो तुरंत यहाँ पर वो अपने आप को ठीक भी करते हैं कि जब मैं छोटा था तो पवन सिंह भी छोटे थे, मतलब कि हम दोनों की उम्र में ज़्यादा फर्क नहीं है। लेकिन ये वही खेसारी है, जब पवन से उनकी लड़ाई हुई थी तब वो कहते हैं कि पवन सिंह तो अब एकदम बुजुर्ग हो गए हैं, वो बड़े बुजुर्ग हैं, कुछ बोल भी देते हैं तो ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसके अलावा जब एक बार वो नेशनल चैनल के मंच पे होते हैं तो वहाँ पर कहते हैं कि अब पवन सिंह अंकल जैसे लगने लगे हैं, वो नई हीरोइन के साथ जब काम करते हैं तो एकदम उनके अंकल लगते हैं। खेसारी ना सिर्फ ये बात उस इंटरव्यू में कहते हैं, बल्कि इसके बाद भी वो बार बार इस चीज़ को रिपीट करते हैं, उनके टीम के लोग इस चीज़ को कहते हैं। लेकिन आज जब पवन सिंह से उनकी दोस्ती हो गई है, सब कुछ ठीक हो गया है, सारा झगड़ा समाप्त हो गया है, तो खेसारी के लिए पवन जितना अच्छा गायक दूसरा भोजपुरी इंडस्ट्री में है ही नहीं। बाकी ये खेसारी की पुरानी आदत है, यही उनका काम करने का तरीका ही है। वो बात बात पर पलटेंगे, बात बात पर अपनी बात को बदल लेंगे और लोग उनकी बातों में आकर आपस में लड़ जाते हैं। बाकी आप लोग इसके ऊपर क्या कुछ कहना चाहेंगे, अपनी राय आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। जनता जंक्शन देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।